Hello and welcome guys, मैं हूं तस्खीर और इस वीडियो में हम रिएक्ट कर रहे हैं ISI successful missions and collaborations का एक वीडियो देखने वाले हैं जो कि इंटरेस्टिंग होगा। देखेंगे, जानेंगे इसके बारे में कि आईएसआई के कौन कौन से मिशंस जो हैं वो सक्सेसफुल रहे हैं एंड जो भी इन्फॉर्मेशन आपके पास हो वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। Let's start the video now.
I'm not indulging in self-praise, but Pakistanis are intelligent people.
Video में हम देखेंगे कि आईएसआई ने कहां कहां और कैसे कैसे कारनामे अंजाम दिए हैं। सो ज़रा भी टाइम ना वेस्ट करते हुए let's start. This is Gohar Ali Rizvi and you are on my channel.
My channel इनका नाम है चैनल का।
ये सिर्फ पाकिस्तानी मदद ही थी कि जिसकी वजह से सोवियत यूनियन टुकड़े टुकड़े हो गया। अमेरिका ने आईएसआई की मदद से अफगानिस्तान में सोवियत यूनियन को ऐसी शिकस्त दी कि दुनिया देखती की देखती रह गई, लेकिन उससे आईएसआई की पावर का भी अंदाज़ा हुआ।
हम्म, 1982 अफगानिस्तान।
1982 में अमेरिका ने प्लान बनाया कि वो अफगानिस्तानियों को अपने हथियार देने के बजाय सोवियत यूनियन के हथियार ही देगा ताकि अमेरिका पर शक ना हो।
अच्छा।
इसके लिए अमेरिकी सीआईए, पाकिस्तानी आईएसआई और इजरायली मोसाद ने 1982 में एक प्लान बनाया। इजराइल ने लेबनान से जंग के दौरान कुछ सोवियत यूनियन के बनाए गए वेपन पकड़ रखे थे। प्लान ये था कि वेपन्स निहायत ही खामोशी से इजराइल से पाकिस्तान पहुंचाएं और वहां से अफगानिस्तान पहुंचाए जाएं। ये बहुत ही कमाल की बात है कि ये वही मोसाद और इसराइल है जो कि अभी कुछ अरसा पहले अपने जहाज़ रेडी करके इंडिया से पाकिस्तान पर हमला करना चाहता था। लेकिन मैंने अपनी पुरानी वीडियो में बताया कि इंटेलिजेंस में दूसरी एजेंसीज के साथ कोलैबोरेशन भी होता है, क्योंकि मामला सिर्फ और सिर्फ ज़ाती मफाद का होता है। एनीवेज, ये सोवियत यूनियन के बनाए गए हथियार इसराइल से पाकिस्तान और पाकिस्तान से अफगानिस्तान पहुंचे, जहां ये हथियार सोवियत यूनियन के अगेंस्ट इस्तेमाल किए गए।
हम्म,
ये मिशन इतना खुफिया था कि इसके बारे में किसी को कानो कान खबर ना हुई और इस मिशन की डिटेल्स 2016 में सामने आई।
अच्छा, बाद में आई है 2016,
अफगानी हुकूमत सोवियत यूनियन की तरफ थी, जबकि अमेरिका अफगान मुजाहिदीन की मदद से सोवियत यूनियन को ढेर करना चाहता था।
बयासी से सत्तानवे।
इसके लिए सीआईए एंड आईएसआई ने हीरोइन की स्मगलिंग की अफगानिस्तान में, जिसका हदफ ये था कि सोवियत ट्रूप्स एंड सोल्जर्स को हीरोइन का आदी बनाया जाए ताकि वो इतने एक्टिव ना रहें जितना कि उनसे एक्सपेक्ट किया जाता था।
हम्म, ये भी चाल थी 1986
जैसे मैंने बताया कि अफगानिस्तान की हुकूमत सोवियत यूनियन की तरफ थी और इस जंग की वजह से हज़ारों लाखों अफगानी अफगानिस्तान छोड़ के पाकिस्तान की तरफ आ रहे थे रेफ्यूज के लिए। तो अफगानी इंटेलिजेंस एजेंसी KHAD ने प्लान बनाया कि वो अपने एजेंट्स इन रेफ्यूजीज़ के साथ पाकिस्तान भेजेगा ताकि पाकिस्तान की एक्टिविटीज़ पर नज़र रखी जा सके और वो इन्फॉर्मेशन फिर सोवियत यूनियन के साथ शेयर की जाए।
भेजेंगे।
इसके लिए आईएसआई ने इस्लामाबाद में मौजूद अफगान एम्बेसी के इंचार्ज मिस्टर मंसूर अहमद को अपनी तरफ किया उनको यकीन दिलाया और समझाया कि वो अफ़गानिस्तानी हुकूमत को सपोर्ट ना करें और फिर उनको और उनकी पूरी फैमिली को खामोशी के साथ लंदन भिजवा दिया गया, जिसके बदले में उन्होंने के एच ए डी के एजेंट्स के प्लान की क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन I S I के साथ शेयर कर दी। सोवियत एंड अफगानी डिप्लोमेट्स ढूंढते रह गए कि मिस्टर मंसूर अहमद और उनकी फैमिली कहाँ गए, लेकिन उनके हाथ कुछ भी ना आया।
2016।
2016 में आईएसआई की एक बहुत बड़ी कामयाबी कुलभूषण यादव का अरेस्ट भी थी। तफ्तीश के दौरान कुलभूषण ने खुद तस्लीम किया कि वो रॉ का एक एजेंट है और इंडियन नेवी का हाजिर सर्वेंट है और उसका मेन टारगेट सी पैक के हवाले से इंफॉर्मेशन इकट्ठा करना था।
इंडियन नेवी
कुलभूषण ने इसके अलावा अपने कराची और बलूचिस्तान में एक्टिविटीज़ का भी एतराफ़ किया। एंड समात के बाद कुलभूषण को फांसी की सज़ा हुई, लेकिन इंडिया ने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में इसका केस परसू किया और आईसीआईजे ने पाकिस्तान को काउंसलर रसाई देने का कहा है।
1970।
कहूटा रिसर्च लैब, ये वही लैब है जिसमें अब्दुल कदीर खान काम करते रहे पाकिस्तान के न्यूक्लियर बम बनाने के लिए।
हम्म।
उन्नीस सौ उनासी में आईएसआई को अंदाज़ा हुआ कि केआरएल की सर्वेलेंस करने की कोशिश की जा रही है। फ्रांस के एम्बेसडर और उनके सेक्रेटरी केआरएल के हवाले से मालूमात इकट्ठा कर रहे हैं। दोनों को अरेस्ट कर लिया गया और उनके कैमरे और हसास इक्विपमेंट को जब्त कर लिया गया। जब उनकी कम्युनिकेशन की जांच पड़ताल की गई तो वो पता लगा कि दोनों सीआईए के लिए काम कर रहे थे।
1980।
1980 में आईएसआई ने अपना एक आदमी इस्लामाबाद की सोवियत यूनियन की एम्बेसी में छोड़ दिया। कुछ ही अरसे बाद खबरी ने रिपोर्ट दी कि सोवियत एम्बेसी के थर्ड सेक्रेटरी काराकोरम हाईवे के हवाले से मालूमात जमा कर रहे हैं और इस इंफॉर्मेशन में एक मिस्टर एजाज नामी शख्स उनकी हेल्प कर रहा है।
अच्छा। ओहो।
आईएसआई ने इस एजाज नामी शख्स को धर लिया जिसने एतराफ़ किया कि कुछ महीनों से सोवियत डिप्लोमेट उसके पीछे पड़ा था और मिस्टर एजाज की फैमिली को मारने की धमकी दे रहा था।
उनसे इंफॉर्मेशन निकलवा रहे थे ऐसे करके।
सो आईएसआई ने बजाय डिप्लोमेट को डायरेक्टली अप्रोच करने के मिस्टर एजाज के जरिए ही गलत इंफॉर्मेशन फीड करना शुरू कर दी। मिस्टर एजाज आईएसआई की दी हुई गलत इंफॉर्मेशन सोवियत डिप्लोमेट को देते रहे और वो डिप्लोमेट आगे वो इंफॉर्मेशन पास करता रहा।
हम्म। क्या बात है।
कुछ ही अरसे में डिप्लोमेट को अंदाज़ा हुआ कि एजाज से जितनी इंफॉर्मेशन निकाली जा सकती थी वो निकल गई है और उसने मिस्टर एजाज के और इंफॉर्मेशन मांगना छोड़ दी।
1992 बोस्निया।
उन्नीस सौ बानवे में बोस्निया में जंग शुरू हुई तो आईएसआई ने बोस्नियन मुसलमानों की हेल्प की और उनको हथियार और पैसा सप्लाई किया, जिसकी फंडिंग सऊदी अरबिया ने की। बोस्नियन वॉर एक बहुत ही बड़ा टॉपिक है, तो अगर आप इसकी अलग से एक वीडियो देखना चाहते हैं तो let me know in the comments and I will definitely consider making a separate video for it.
2010 America.
2010 में न्यूयॉर्क टाइम्स के एक आर्टिकल के मुताबिक आईएसआई अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानियों पर नज़र रखना चाहती थी। आईएसआई इंफॉर्मेशन रखना चाहती थी कि पाकिस्तानी अमरीकी पाकिस्तान के लिए कोई ख़राब ज़बान इस्तेमाल ना करें। इसमें न्यूयॉर्क में मुकीम पाकिस्तानी कौंसलेट में काम करने वाले मोहम्मद तस्लीम, जो कि मेनली आईएसआई के एजेंट थे, वो एफबीआई एजेंट बनकर पाकिस्तानी कम्युनिटी में जाते थे और उनसे सवाल जवाब करते थे और ये इन्फॉर्मेशन वापस आईएसआई को शेयर कर देते थे।
एफबीआई
जब एफबीआई को इसका इल्म हुआ तो सीआईए के डायरेक्टर ने आईएसआई चीफ से बात की और फिर जिसकी वजह से मिस्टर तस्लीम को अमेरिका से वापस बुलवा लिया गया।
1998 में, ओके।
उन्नीस सौ अट्ठानवे में जब पाकिस्तान और इंडिया ने अपने न्यूक्लियर बॉम्ब टेस्ट किए तो रॉ ने इजरायली मोसाद से मिलकर प्लान बनाया पाकिस्तान के न्यूक्लियर साइट्स पर अटैक करने का। इसराइल ने इस हमले के लिए अपने जेट्स देने की भी हिंदुस्तान को पेशकश की, लेकिन आईएसआई को इस प्लान की डिटेल्स मिल गई और आईएसआई ने वो सारे प्लान की इंफॉर्मेशन भारतीय रॉ और इंडियन गवर्नमेंट के साथ शेयर कर दी और बताया कि हमें ऑलरेडी पता है कि आप कैसे, किस वक्त और कहां अपनी कार्रवाई करने वाले हैं, जिससे इंडिया ने अपना हमला का प्लान तर्क कर दिया।
हाँ। पता चल गया।
एक्चुअली सेम ही रिसेंटली फिर से रिपीट हुआ। फरवरी में पुलवामा अटैक के बाद भी इंडिया और इसराइल ने मिलकर फिर से पाकिस्तान पर मिसाइल दागने का प्लान बनाया, जिसमें भी इजरायली तैयारे इस्तेमाल होने थे और उसकी इंफॉर्मेशन फिर से पाकिस्तानियों को बर वक्त मिली और वो इंफॉर्मेशन भी शेयर की गई इंडियन गवर्नमेंट से, जिसके बाद वो प्लान भी इंडिया ने ड्रॉप कर दिया।
सेम पहले जैसा ही हुआ।
एंड दैट्स इट। होप कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो। लेट मी नो कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। अगेन डिस्क्लेमर देता जाऊं कि आईएसआई एक बहुत ही कमाल की प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन है एंड फॉर श्योर इस इदारे के हवाले से पुख्ता मालूमात मौजूद नहीं है। जितनी भी इस वीडियो में मैंने इंफॉर्मेशन शेयर की है वो ऑनलाइन अवेलेबल है एंड इंटरव्यूज़ में इसका जिक्र होता है।
हम्म, सीक्रेट है ना इसलिए,
ये इंफॉर्मेशन गलत भी हो सकती है।
लेकिन पता चली जाती है हाँ कहीं ना कहीं। बहुत सारी इन्फॉर्मेशंस जो आप हमें बता सकते हैं कि ये सही थी या गलत थी, क्योंकि मैं भी एक आध वीडियो में बोला हूँ, अगर आपने देखा होगा तो, कि हंड्रेड परसेंट आप इसको सच नहीं मान सकते, क्योंकि आ, आ, आपको पता है कि ये सीक्रेट एजेंसीज़ हैं और इनकी हंड्रेड परसेंट सच आपको नहीं मानना चाहिए। लेकिन हाँ, कुछ चीज़ें मैंने बताया था कि इधर उधर के ज़रिए से, जैसे कि कोई रिटायर हुआ हुआ है या फिर कोई ऑफिसर है, तो इंटरव्यूज़ हैं उन उनके आ, अंदर से निकल कर ये चीज़ें आ जाती हैं, जो सीक्रेट वाली चीज़ें हैं कुछ कुछ वहाँ से निकल कर आकर आपके सामने आ जाती हैं कि हाँ ये चीज़ें हैं ऐसी। सो बाकी आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि कैसा आपको इन्फॉर्मेशन है इसके बारे में। लेकिन हाँ, बहुत सारे मिशंस थे इसके अंदर नाइनटीन एटी, एटी टू से लेकर दो हज़ार सोलह तक के जो भी मिशंस थे, चाहे वो कुलभूषण का हो या फिर और बहुत सारे मिशंस हों, या फिर उनको इन्फॉर्मेशन पहले ही पता चल जाना, या फिर इसराइल या और अफ़गानिस्तान का जो है वहाँ से आना और अपने पाकिस्तानियों पर ही नज़र रखना कि वो कुछ गलत ना करें या फिर कुछ वैसा अमेरिका में जाकर। तो बहुत सारी मिशंस थे जो मतलब अंजाम तो ऐसे दिए गए थे प्रोफेशनल तरीके से, जैसा ये बता रहे थे, या उसके हिसाब से तो मुझे यही लग रहा था कि बहुत ज़बरदस्त तरीके से प्लानिंग की गई थी और जो हमलों का या फिर अटैक होने वाले हैं उनका पता पहले चल जाना और इन्फॉर्मेशन दे देना उसी कंट्री को जो हमला करने वाली है। सो वैसा सीन होना भी एक अपने आप में बड़ी बात है, क्योंकि इन्फॉर्मेशन पता लगना, ये सीक्रेट इन्फॉर्मेशंस होती हैं बहुत ज़्यादा, और इनका पता लग जाना और उस पर कंट्रोल कर लेना भी एक अपने आप में बड़ी चीज़ है। तो ये एजेंसीज़ जो हैं, जो भी अंदर से काम चल रहा है आपकी हिफाजत के लिए, हमारी हिफाजत के लिए अपनी अपनी कंट्रीज़ में, तो वो एजेंसीज़ जो हैं अपना काम बखूबी करती हैं। लेकिन हमने पाकिस्तान का देखा, पाकिस्तान में कई सारे मिशंस जो थे पुराने वक्त से सक्सेसफुल होते आ रहे हैं एंड अभी तक ऐसे मिशंस चल रहे हैं। सो अभी करेंटली क्या हुआ है, कुछ और इन्फॉर्मेशन है कुछ मिशंस की या फिर कुछ वीडियोस की, तो आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। फ़िलहाल के लिए इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, signing off.